एक्षवली यह वीडियो जो है मैं सूट कर रहा हूं अपने फ्रंट मोबाइल के कैमरा से तो साथ क्वाल्टी सही ना हो बट आवाज आपको क्लियर जा पार ही होगी तो इस वीडियो में मैं बताऊंगा इस वीडियो में पूरा शूट किया है और मैं अपने वाज को डाला इस वीडियो में ओके तो आपको विडियो को देखिएगा तो समझ पाईएगा कि बैरल कैसे काम करता है मैगजिन को कैसे सेट के जाता है ट्रिगर कैसे काम करता है और बुलेट जो है कैसे फाइर होता है निकल के जाता है तो इस वीडियो में मैं सुरूच लेके लाश तक देखने के लिए इस लिए बोल रहा हूँ क्योंकि आप पूरे मेकनिजम को समझ पाउगे और हाँ अगर और मेकनिकल और टेकनिकल वीडियो तो आप लोग लाइक भी करेंगे सब्सक्राइब कर देंगे और शेर भी करेंगे अपने फ्रेंज लोग को तुशे लिए आगे के वीडियो में मैं देखता हूं कि कैसे काम करता है लेट एक्सप्लोर कर देखता हूं कर देखता हूं कर देखता है और अलग अलग गन्स के मेकनिस्म अलग होती है और सभी गन्स के बेसिक प्रिस्पल जो है वो एक ही काम पर करती है फुली आटोमेटिक बंदूग जो होती है वो कंटेन्यू फायर करती है और सेमी आटोमेटिक गन्स में एक बार ट्रिगर दबाने पर केकी बार फायर करती है यह एक 9mm सेमी आटोमेटिक पिस्टल है तो इस वीडियो में हम लोग देखेंगे कि एक सेमी आटोमेटिक गन्स और पिश्टल कैसे वर्क करती है एक कार्टूस काटिज है इसको मैगजिन में लोड किया जाता है जिसमें स्प्रिंग और फोलोवर इस पर दवाव बनाए रखते हैं आप देख सकते हैं कि मैगजिन के डिजाइन कुछ इस टैप्स का होता है कि कार्टिज आगे होकर बाहर आता है इस मैगजिन को गन में इस टैप्स से रखा जाता है यहाँ पर आप इंपॉर्टेंट्स इंटर्नल पार्ट्स को देख पा रहे होंगे इसे आप नोट कर सकते हैं गन को फर्स्ट टाइम फाइल करने के लिए रिक्वाइल स्प्रिंग के अगेंस्ट स्लाइडर को वन हैंड से पीछे खीचा जाता है इसी की वज़ा से बहुत सारे चीज़े एक साथ होती है जीने हम वन बाई वन बताएंगे स्लाइडर के मुवमेंट के वज़ा से हैमर पीछे आता है और यह हैमर जो है हैमर अस्टर्ट के जरिए मेन स्प्रिंग से एटाच हुआ रहता है तो आगे हम बताएंगे और दिखाएंगे वन बाई वन यह है शीर यह हैमर के मुवमेंट को कंट्रॉल करता है जब slider पीछी जाता है तब shear lift spring के pressure से hammer के साथ engage हो जाता है और hammer को वापस जाने से रोकता है और जब slider को छोड़ दिया जाता है तब require spring के वज़ा से slider अपनी पहली वाली position पर आ जाती है जबकि hammer shear के वज़ा से अपने place पर ही रहता है और इस process को हम poking कहते है जब slider पीछे की ओर आता है तो इस पर बने projection barrel को पीछे की ओर push करता है जिसके वज़ा से barrel कुछ नीचे आ जाता है और फिर इसमें cartridge easily डाल सकते हैं जब slider return lot रहा होता है तो ये एक cartridge barrel में ले जाता है और barrel को फिर से पहले की वाली position में push कर दियता है cartridge का पिछला part extractor में फस जाता है जिसकी slider से जुआ होता है pistol अब fire करने के लिए ready है जब trigger press और दबाया जाता है तो shear disconnector के through push हो जाता है जिसकी वज़ा से hammer disengage हो जाता है hammer up free है और main spring दबाया जाता है और main spring के दबाव में ये firing pin जो की slider में fix होती है इसे jet अगराता है hammer और फिर ये firing pin काटेज के प्रैमर पर strike करती है प्रैमर क्या होता है प्रैमर में impact sensitive explosive होता है जो की firing pin के तकराने से वज़ा से जल जाता है और इसके वज़ा से काटेज में रखे powder में आग लग जाती है जिससे high pressure gases produce होती है और इसी type के bullet के पीछे की जगा high pressure gases बाहर जाती है और तभी bullet के heavy pressure लगता है जिसके वज़ा से bullet बहुत ही speed में पहार आती है और speed में barrels बाहर निकलती है और bullet के बाहर आते ही ये gases atmosphere में मिल जाती है और bullet अपनी momentum के कारण आगे बढ़ती जाती है आप देख रहे होंगे कि barrel में कुछ lance बने होते है जो के bullet के speed में घुमा देता है जैसे लट्टू घुमता है speed में उस तरह से घुमाते है speed में आगे की और घुमाते है ले जाती है एक single direction में explosion जब होती है तो आज़ी energy explosion के slider को पीछे ढखेल देती है और उसे ढखेलने में ही use हो जाती है case बोलो या खोखा slider के साथ पीछे आता है और ejector के मदद से ejector की help से बाहर निकल जाता है साथी साथ slider hammer को पीछे push करता है और गन अपने आप आप आटोमेटिक लोड हो जाता है और लोड भी कर देता है और गन अब ready है अगली fire करने के लिए trigger दवाने पर सीधा shear में नहीं लगता है shear disc connector की help से push किया जाता है और जब slider को पीछे की तरफ लिया जाता है तो इस पर बने slot की help से disc connector को नीचे की तरफ खिसका दिया जाता है now shear और trigger अलग हो गए है और इसलिए trigger दवे होने पर ये भी shear hammer को साथ engage हो सकता है जब trigger छोड़ दिया जाता है तब disc connector lift spring के pressure से वज़ा से slider के slot में चला जाता है और अब gun फिर से fire की जा सकती है grip safety gun को अपने आप fire करने से रोपती है तो ये थी mechanism of a time